खलो दोस्तों, गुबार फिर से सुवागत है हमारी ग्यान पर योटूब चैनल पर। दोस्तों दिल्ली पुलीस के तरफ से बड़ी अपडेट आ रही है, जो पुलीस के रिक्रीमेंड निकल के आई है दिल्ली पुलीस तो चलिए स्टार्ट करते हैं और दिल्ली पुलीस के तरफ से जो भी रिकृर्मेंट निकालके आई है उसका डिटेल हम लोग जानते हैं दिल्ली पुलीस का जो वेबसाइड में जाने के लिए लिंक अप लोग को यहाँ पे देख सकते हैं दिल्ली पुलीस.nic.in मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होगी यह लिंक पे आने के बाद इस तरह से इंटरफेस ओपेन हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे देखिए रिकृर्मेंट का ओप्सन दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे किलिक करेंगे तो सबसे पहला वाला जो दिया गया है डिरेक्ट रिकृर्मेंट फूर्द पोस्ट हेड कॉंस्टेबल इस पे मैं किलिक करता हूँ तो हम लोगों को एक PDF डाउनलोड होके समने में आ जाता है जहां पे डिटेल हम लोग को मिल जाएगा मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ और अप लोगों को दिखा देता हूँ दिल्ली पुलीस दिया गया है यहाँ पे और इसका किया क्या क्वालिपिकेशन से रिलेटेड, Name of the Post क्या है, देखिए, Head Constable, Male-Pho plays, सब के लिए अलग-अलग से दिया गया है, Male के लिए General में 140 दिया गया है, Phmarine के लिए CBS. के लिए 37 है 18 दिया गया है female के लिए उसके बाद 86 दिया गया ओविसी में male के लिए और female के लिए 42 दिया गया है तो इस तरह से divide कर दिया गया है male में total दिया गया है देखें हर category को add करके अगर देखें तो 372 है और 182 दिया गया है female के लिए सब vacancy मिला के हो जाता है 154 vacancy निकल क का सेलरी का अप लोग जोब पासकते हैं दिल्ली पुलिस में एज जो दिया गया है एक साथ 2019 के अधार से अगर अप लोग कल्कुलेट कीजेगा तो अप लोग का 18 से 25 के अंदर में हो जाना चाहिए अप लोग का एज उसके बाद देखिए OVC के लिए 18 अलग से दिया गया है यह maximum दिया गया है OVC के लिए दिया गया है 18 और यह 25 जो मैंने बताया था 25 है जेनराल और EWS के लिए OVC के लिए 28 दिया गया और SCST के लिए 30 उसके पद डिजलोटी वाले जो आते हैं उसके लिए 35 यार्स दिया गया है जेनराल और EWS के लिए 38 यार्स पूर OVC and 40 यार्स SCST दिया गया है यह डिजलोटी वाले कंडेट के लिए आ जाते हैं तो इसी तरह से सब का डिटेल अलग-अलग से दे दिया गया है यहां पर कितना कितना एज होना चाहिए क्वालिपिकेशन की बात करें तो क्वालिपिकेशन जो दीगे है 12 पास होना चाहिए और 12 पास अगर कंप्लीट के हैं तो आप लोग इसको एपलाई कर सकते हैं उसके बाद आप लोगों का टाइपिंग होगा अभी दिये गए देखे 30 WPM और हिंदी के लिए 25 WPM इंगलीज के लिए भी और हिंदी टाइपिंग दोनों ही आप लोगों को आना चाहिए उसके बाद अपलीकेशन फर्म्स जो होगा आप लोगों को अपलाई करना होगा उसके बाद फी की बात करें तो फी यहां पर दिया गया है 100 रुपीज दिया गया है और SC, ST और ex-servicemen, person with digital यह सबके लिए नहीं दिया गया है कोई payment यहां पर दिखे लिए तो यहां पर सिर्फ जनरल ओविसी यह सबके लिए 100 रुपीज दिया गया है बाकी सबके लिए नहीं दिया गया है आप लोग फिरी में इसको अपलाई कर सकते हैं और मैंने जैसे आप ल वह ही चीज हिंदी में भी अपलोग को same to same मिल जाएगा तो अपलोग हिंदी इंग्लिज दोनों में देख सकते हैं जिसमें अपलोग इच्छों को इसमें नीचे आईएगो तो फिर से left right दोनों साइड में दे दिया गया है वही detail उसके बाद इसमें से कुछ-कुछ aid के है अपलोग को जनना जरूवी है जैसे यहां पर दिया गया है अपलोग का male candidate के लिए यहां पर क्या होना चाहिए up to 30 years इसके बाद race अपलोगों का जो होगा यह race होगा 7 मिनट में 1200 मिटर long jam high jam female के लिए भी वही मिल जाएगा आप लोगों को 800 मिटर का दिया गया है पांच मिन 40 years यह सब के लिए सबका अलग-अलग से दे दिया गया है उसके बाद और नीचे में आएगा तो आप लोगो method of requirement मिल जाएगा जो computer based exam होगा 100 mark के लिए रहेगा physical यह आप लोगों का measurement test जो होगा qualifying करना होगा उसके बाद typing test on computer 25 mark का होगा उसके बाद formatting test जो computer का होगा वो qualifying रहे हाइनल रिजल्ट उसके बाद आप लोगों का मिलेगा 125 mark का total होगा यह जिसमें से आप लोगों का computer based examination object type जो जाम होगा उसमें से general answers के लिए 20 questions रहेंगे 20 marks यानि कि एक question का एक mark मिलेगा उसके बाद amplitude के लिए यहाँ पे आप लोगों का 20 question रहेगा 20 mark का इसी तरह से सब का divide कि रहे गया है सब में अगर computer में आप लोग देखें तो computer में computer fundamental यानि कि basic चीज पुछेगा आप लोगों का computer से related उसके बाद MX, Excel, MX word, communication, internet, www, web browser यह सब से related आप लोगों का question पुछेगा total आप लोगों का 100 question रहेंगा 100 mark में डेड़े घंटा का exam होगा दिखें दिखाई दर आए यहांपर 90 minute का exam रहेगा जिससे अप लोगों को तैयारी करने में भी easy होगी सारा topic दे दिए गया है, word में आप लोगों का क्या-क्या topic रहेगा, वो चीज भी यहांपर दे दिए गया है, दिखें, word का क्या-क्या topic नीचे यहां पर एक एक लाइन अगर पढ़ने जाए तो अभी बहुत ही बढ़ा हो जाएगा है तो यह सब डिटेल अपलों पढ़ने के लिए डिस्क्रेप्शन में जाए और वहां पर मैं लिंक दे दूँगा डिरेक्क किजिए डाउलोड किजिए और अच्छी सिखवर लोग को यह अच्छी लगी होगी तो जरूर से लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए इसी तरह का नोडिफिकर्शन अगर डेली बाना चाहते हैं तो चैनल में बने रहें सस्क्राइब करें चैनल को और साथे सथ बेल घंटे को भी दवा दें थेंक्यू